नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
niyojan niti को लेकर पूरे संताल परगना में छात्रों ने निकाली रैली। Jharkhand niyojan niti को लेकर पूरे संताल परगना प्रमंडल में छात्र समन्वय समिति के बंद का व्यापक असर देखने को मिला। dumka में फुल्लो झानो चौक पर सैकड़ों छात्र सड़क पर उतर आए और चारों ओर की सड़कों को जाम कर दिया। सड़क पर उतरे आदिवासी छात्रों को कई अन्य संगठनों का भी समर्थन मिला है। बता दें, छात्रों के प्रमुख मांगों में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाए जाने, खतियान के आधार पर ही niyojan niti बनाने, रिक्तियों के विरुद्ध आवेदन में आहारता सिर्फ भारत के नागरिक न लिख Jharkhand का स्थानीय निवासी भी लिखे जाने और 60-40 के अनुपात को अविलंब रद्द करने की मांग शामिल है। बता दें, dumka में बंद को देखते हुए जिला प्रशासन ने सुरक्षा को लेकर कड़ी संख्या में पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति की है। दस अलग अलग जगह पर दंडाधिकारी तैनात किए गए हैं। अभी तक कोई कहीं से अप्रिय घटना की खबर नहीं है। dumka पाकुड़, dumka भागलपुर, dumka गोड्डा रोड भी इस आंदोलन से प्रभावित है। राजधानी Ranchi समेत Jharkhand में रविवार से मौसम साफ और शुष्क रहेगा। आसमान में बादल छंटने से अगले तीन दिनों के दौरान तीखी धूप अब सताएगी। इससे तापमान में तेजी से वृद्धि होने का अनुमान है। Ranchi में अधिकतम तापमान पाँच डिग्री और जमशेदपुर में यह आठ से नौ डिग्री तक बढ़ सकती है। राज्य के अन्य हिस्सों में भी तापमान के साथ गर्मी बढ़ सकती है। बता दें, राज्य में पिछले 24 घंटे को दौरान अधिकांश हिस्सों में बारिश हुई है। सबसे अधिक बारिश पूर्वी सिंहभूम के दरीसाई में छत्तीस पॉइंट चार मिलीमीटर हुई। इसके अलावा घाटशिला, जमशेदपुर, कोडरमा में 30 मिलीमीटर से अधिक बारिश हुई है। वहीं गुमला, साहेबगंज, खरसावां, गिरिडीह में 20 मिलीमीटर बारिश हुई। वहीं सिंहभूम, बोकारो, डाल्टनगंज, रामगढ़ में अच्छी बारिश हुई है। साठ चालीस के विरोध में बंद रहा गोड्डा, पुलिस ने 250 को किया गिरफ्तार। Jharkhand सरकार की niyojan niti 60-40 के विरोध में गोड्डा के छात्रों ने सुबह सात बजे से ही कारगिल चौक से गोड्डा कॉलेज चौक तक मुख्य मार्ग को जाम कर दिया। छात्र समन्वय समिति के बैनर तले छात्रों ने आंदोलन किया। niyojan niti के विरोध में सरकार विरोधी नारे लगाए गए। आंदोलनकारी छात्रों का कहना था कि जब Jharkhand के छात्र बेरोजगार हैं, ऐसे में बाहरी छात्रों को चालीस फीसदी आरक्षण देना अनुचित है। दोपहर बाद स्थानीय पुलिस प्रशासन ने 250 की संख्या में बंद समर्थकों को गिरफ्तार किया। सभी आंदोलनकारी छात्रों को सिकटिया स्थित पुलिस लाइन से लाया गया। पुलिस ने तीन बसों से सभी छात्रों को आंदोलन स्थल से गिरफ्तार कर पुलिस लाइन ले जाया गया। इसके बाद करीब साढ़े सात घंटे के बाद आवागमन शुरू हो पाया। बता दें, दोपहर तीन बजे तक जगह जगह रोड जाम रहा।
स्थानीय लोग इस पोर्टल पर ढूंढ सकते हैं नौकरी। निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत नौकरियाँ स्थानीय युवाओं को देने को लेकर राज्य सरकार द्वारा तैयार पोर्टल पर लगभग पंद्रह दिनों में ही पच्चीस सौ पचपन कंपनियों ने अपना निबंधन कराया है। इनमें सबसे अधिक पूर्वी सिंहभूम की कंपनियाँ शामिल हैं। यहाँ की कुल पाँच सौ अंठावन कंपनियों ने अपना निबंधन पोर्टल पर करवाया है, जबकि सबसे कम सोलह सोलह निबंधन खूंटी व सिमडेगा में हुआ है। निजी कंपनियों में चालीस हज़ार तक के वेतन वाले पचहत्तर प्रतिशत पदों को स्थानीय युवाओं को रोज़गार देने को लेकर राज्य सरकार ने पिछले माह सत्रह तारीख को पोर्टल लॉन्च किया है। बता दें, इस पोर्टल के माध्यम से नियोक्ता अपने व्यवसाय एवं उससे संबंधित मानव बल के बारे में जानकारी भी साझा कर सकते हैं। साथ ही बेरोजगार अभ्यर्थी रोज़गार के लिए आवेदन कर सकते हैं। साहेबगंज में विसर्जन जुलूस पर पथराव, एसडीओ समेत कई पुलिसकर्मी और श्रद्धालु घायल। साहेबगंज में शनिवार की शाम विसर्जन जुलूस पर कुछ अराजक तत्वों ने पथराव कर दिया, जिससे जुलूस में शामिल कुछ लोगों के साथ साथ पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। उपद्रवियों ने एक बाइक को आग के हवाले भी कर दिया। उपायुक्त रामनिवास यादव, एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा, एसडीओ राहुल आनंद आदि वरीय पदाधिकारी घटनास्थल पर पहुँच गए हैं। स्थिति नियंत्रण में है। बता दें, जिला मुख्यालय में चैत्र माह में चार जगहों पर दुर्गा पूजा होती है। इन्हीं प्रतिमाओं का विसर्जन शनिवार दोपहर से चल रहा था। सकरूगढ़ चैती दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन कर दिया गया। रसूलपुर दहला की प्रतिमा विभिन्न मोहल्लों का भ्रमण करते हुए कृष्णा नगर से गुजर रही थी। इसी क्रम में रेलवे लाइन की ओर से कुछ लोगों ने पत्थरबाजी कर दी। एससी एसटी का दर्जा पाने के लिए कुर्मी आदिवासियों का संघर्ष जारी। एससी एसटी में शामिल होने के लिए कुर्मियों का संघर्ष जारी है। अपनी मांग को लेकर झारग्राम, पश्चिम मिदनापुर समेत कई जिलों में आदिवासी संगठन भारत जकात मांझी परगना महाल ने शनिवार सुबह छः बजे से शाम छः बजे तक सड़क को बंद कर दिया। इस बंदी से घाटशिला से बंगाल जाने वाले वाहनों का परिचालन बुरी तरह से प्रभावित हुआ। जानकारी के मुताबिक कुर्मी आदिवासी संगठन इसी तरह तीन अप्रैल तक राजमार्ग को बंद करेंगे। उसके बाद चार अप्रैल को अनिश्चित काल के लिए रेल और कोलकाता मुंबई एनएच को जाम कर दिया जाएगा। संगठन के आह्वान पर झारग्राम सहित विभिन्न जिलों के विभिन्न इलाकों में सड़क को जाम कर दिया गया। हल्दी पोखर में विवाद के बाद बाजार बंद, सीओ को ठहराया गया जिम्मेदार। पूर्वी सिंहभूम जिले के कोवाली थाना क्षेत्र अंतर्गत हल्दी पोखर में रामनवमी झंडा विसर्जन जुलूस के दौरान हुए विवाद के बाद शनिवार को हल्दी पोखर एवं हाता बाजार पूरी तरह से बंद रहा। आरोपियों पर कार्रवाई की मांग को लेकर इलाके के सभी दुकानों को बंद कर रखा गया। इस दौरान हल्दी पोखर साप्ताहिक हॉट में एक भी दुकान नहीं लगी। हाता की भी दुकानें दिन भर बंद रही। बता दें, हल्दी पोखर बाजार पूरी तरह से पुलिस छावनी में तब्दील रहा, जहाँ एसपी मुकेश कुमार कुन्यात देर रात से ही जमे थे। साथ ही एसडीएम पीयूष कुमार सिन्हा, डीएसपी चंद्रशेखर आजाद और डीएसओ राजीव रंजन ने दल बल के साथ गश्ती करते हुए लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की।
जमशेदपुर हिंसा पर स्वास्थ्य मंत्री ने जताई नाराजगी, तीन अप्रैल को होगी कार्रवाई। Jharkhand के जमशेदपुर में रामनवमी पर उपजे विवाद पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का बयान आया है। उन्होंने कहा है, जमशेदपुर के कुछ अधिकारियों ने हिंदू भावना को आघात पहुंचाने का जो कार्य किया है उसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। तीन अप्रैल को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जमशेदपुर आएंगे, तब मैं ऐसे अधिकारियों पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग करूंगा। जमशेदपुर की जनता और राम भक्तों ने जिस संयम और श्रद्धा के साथ आज पूरे मामले में सहयोग किया है, उसके लिए हृदय से आभार। जय श्री राम। बता दें, जमशेदपुर में जिला प्रशासन और अखाड़ा समितियों के बीच अखाड़ा जुलूस को निकाले जाने को लेकर हुए विवाद पर अब Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि कुछ अधिकारियों द्वारा ऐसी विषम परिस्थितियों को अनावश्यक रूप से पैदा कर दिया गया है। ग्यारह अप्रैल को भाजपा का Ranchi में प्रदर्शन। प्रदेश भाजपा 11 अप्रैल को राज्य सरकार के खिलाफ राजधानी में जोरदार प्रदर्शन की तैयारी में जुटी है। इसके लिए शनिवार को प्रदेश कार्यालय में कोर टीम की बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने किया। बैठक के बाद दीपक प्रकाश ने कहा है कि राज्य सरकार के खिलाफ होने वाले प्रदर्शन पर विस्तार पूर्वक चर्चा हुई। झामुमो कांग्रेस राजद गठबंधन की सरकार से जनता उब चुकी है। भाजपा राज्य की जनता की भावनाओं की अभिव्यक्ति है। मुख्यमंत्री के गृह क्षेत्र में जनता सड़कों पर धरना देकर राज्य सरकार को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले रही है। सफेद झूठ बोलकर लोगों को हसीन सपने दिखाकर सत्ता में आने वाली सरकार को अब सच से सामना करना पड़ रहा है। डरो मत के नारे के साथ सत्याग्रह पर बैठे कांग्रेसी। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता समाप्त होने, सरकारी आवास को खाली कराने, अडानी को लेकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की जेपीसी जांच की मांग को लेकर कांग्रेस के ओबीसी प्रकोष्ठ, अनुसूचित जाति जनजाति प्रकोष्ठ, अल्पसंख्यक विंग की ओर से बापू वाटिका मोराबादी में सत्याग्रह किया गया। इस सत्याग्रह में प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की, विधायक शिल्पी नेहा तिर्की सहित सभी विभाग के प्रदेश अध्यक्ष बैठे। इस दौरान सभी ने डरो मत के नारे लगाए। मंत्री चंपई सोरेन कुमारधुबी में रेलवे ओवरब्रिज का किया उद्घाटन। Jharkhand के परिवहन व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के मंत्री चंपई सोरेन ने शनिवार को कुमारधुबी में रेलवे व राज्य सरकार के सहयोग से 45 करोड़ की लागत से बने रेलवे ओवरब्रिज का उद्घाटन किया। मौके पर धनबाद से सांसद पीएन सिंह व निरसा की विधायक अर्पणा सेन गुप्त मौजूद थी। बता दें, पुल जनता को समर्पित कर दिया गया। उद्घाटन समारोह को देखने के लिए भाजपा व झामुमो समर्थकों की भीड़ जुटी थी। समारोह को संबोधित करते हुए मंत्री, सांसद व विधायक ने एक दिन पहले ही ओवरब्रिज का अघोषित उद्घाटन करवा देने वाले को बिना नाम लिए जमकर कोसा।
जेबीवीएनएल ने मार्च में प्राप्त किया ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ का राजस्व। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने मार्च महीने में रिकॉर्ड ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ राजस्व वसूली की है। राज्य गठन के बाद पहली बार जेबीवीएनएल ने एक हज़ार करोड़ से अधिक की राजस्व प्राप्ति की। इससे पहले दिसंबर 2022 में जेबीवीएनएल को 500 करोड़ से अधिक का राजस्व की प्राप्ति हुई थी। जेबीवीएनएल ने कई नई पहल शुरू कर राजस्व वसूली में बढ़ोतरी की है। बकायेदार बिजली उपभोक्ताओं को लीगल नोटिस देने से लेकर एनिमेटेड वीडियो और पोस्टर से उपभोक्ताओं को जागरूक करने और डाटा एनालिसिस के जरिए सभी उपभोक्ताओं तक पहुंचने जैसे काम कर बिजली बिल वसूली में तेजी लाई गई है। कोरोना से निपटने को लेकर Jharkhand में तैयारियां तेज। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए शनिवार को पूर्वी सिंहभूम जिले के लगभग सभी कोविड अस्पतालों में मॉक ड्रिल किया गया। दोपहर तीन बजे कोल्हान के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल महात्मा गांधी मेमोरियल मेडिकल में भी मॉक ड्रिल किया गया। इस मौके पर उपाधीक्षक doctor Nakul Prasad Chaudhary, doctor P K Dutta, Rajendra Sinha, Lachhpati Das, Joydeep Banerjee, Dinesh Pandey सहित पूरी टीम मौजूद रही। 100 करोड़ के मिड डे मील घोटाले के मुख्य आरोपी संजय के ठिकाने पर ईडी का छापा। 100 करोड़ के मिड डे मील घोटाला के मुख्य आरोपी संजय तिवारी के ठिकाने पर ईडी ने शनिवार को छापेमारी की। संजय कुमार तिवारी भानु कंस्ट्रक्शन का संचालक है। ईडी ने उसे पूर्व में गिरफ्तार कर जेल भेजा था, लेकिन वह जमानत पर बाहर आ गया था और उसके बाद से ही फरार है। बता दें, पीएमएलए की विशेष कोर्ट ने शुक्रवार को उसके खिलाफ वारंट जारी किया था, जिसके बाद अब ईडी ने कोर्ट से वारंट ले लिया है। वारंट मिलने के बाद अब एजेंसी संजय तिवारी की गिरफ्तारी कर सकती है। राहुल गांधी की सदस्यता खत्म करने के विरोध में Jharkhand कांग्रेस पूरे राज्य में चलाएगी जय भारत सत्याग्रह आंदोलन। राहुल गांधी को सजा होने और सदस्यता खत्म करने के बाद से ही कांग्रेस ने केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ उग्र रूप अपनाना शुरू कर दिया था। पूरे देश समेत Jharkhand में कांग्रेस पार्टी ने तानाशाही का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। अब इस मामले में पार्टी पूरे राज्य में अप्रैल माह में जय भारत सत्याग्रह आंदोलन चलाएगी और राज्य के सभी जिलों एवं प्रखंडों में आंदोलन करेगी। इसी संदर्भ में कार्यक्रम की सफलता हेतु अखिल भारतीय कांग्रेस के महासचिव सह Jharkhand प्रभारी श्री अविनाश पांडे ने पीएससी के सदस्य कार्यकारी अध्यक्ष, मंत्री एवं विधायकगण तथा प्रदेश महासचिव जिला अध्यक्ष के साथ वर्चुअल बैठक की। सीसीएल ने छिहत्तर पॉइंट जीरो नौ मिलियन टन कोयला उत्पादन कर किया सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन। सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में अपना अभूतपूर्व प्रदर्शन जारी रखते हुए आज तक का सर्वश्रेष्ठ छिहत्तर पॉइंट जीरो नौ मिलियन टन कोयला उत्पादन कर इतिहास रच दिया। यह पिछले वर्ष की तुलना में ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि है।
इस स्वर्णिम प्रदर्शन में सीसीएल के आम्रपाली परियोजना 18 एमटी, मगध परियोजना 15.6 एमटी सहित सभी क्षेत्रों का महत्वपूर्ण योगदान रहा। सीसीएल ने कोयला प्रेषण में भी सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए पिछले सारे कीर्तिमान तोड़ते हुए पचहत्तर पॉइंट जीरो तीन एमटी कोयला प्रेषण किया, जो पिछले रिकॉर्ड से 4.5 प्रतिशत अधिक है। बीएड छात्रों के लिए ई कल्याण पोर्टल खोलने का आग्रह। बीएड के छात्र अनूप कुमार महतो ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर Jharkhand के विभिन्न महाविद्यालयों में संचालित बीएड सत्र 2021-23 प्रथम वर्ष की छात्रवृत्ति से वंचित छात्र छात्राओं के लिए ई कल्याण पोर्टल खोलने का अनुरोध किया है। अनूप ने बताया है कि बीएड सत्र इक्कीस तेईस के सैकड़ों छात्र छात्राओं का नामांकन विगत वर्ष 2022 में मार्च अप्रैल में चौथी काउंसलिंग और ओपन काउंसलिंग के माध्यम से हुई है। तब तक ई कल्याण पोर्टल बंद हो गया था। जब छात्रों ने कल्याण विभाग से पोर्टल खोलने का अनुरोध किया तो पंचायत चुनाव का हवाला देकर पोर्टल नहीं खोला गया। उन्होंने कहा है कि बीएड सत्र इक्कीस तेईस के सैकड़ों गरीब छात्रों के लिए छात्रवृत्ति की एकमात्र सहारा है। Ranchi में महिला से छिनताई। राजधानी में चोर उचक्कों की हिम्मत इतनी बढ़ गई है कि वह पुलिस को देखकर भी छिनताई की वारदातों को अंजाम देने से बाज नहीं आ रहे हैं। बता दें, ताज़ा मामला Ranchi के सहजानंद चौक का है। शुक्रवार को यहां स्कूटी पर सवार दो अपराधी स्वाति सिंह नाम की एक महिला का मोबाइल और पर्स स्नैचिंग करके फरार हो गए। हालांकि पुलिस ने दोनों आरोपियों का काफ़ी दूर तक पीछा किया, जिसके बाद दोनों ही अपराधी अपना स्कूटी छोड़कर फरार हो गए। लोहरदगा में आंधी तूफान के साथ मूसलाधार बारिश। Jharkhand के लोहरदगा जिले के कुडू प्रखंड के पश्चिमी क्षेत्र में आए आंधी तूफान एवं ओलावृष्टि से फसलों को भारी मात्रा में नुकसान हुआ है। खेतों में तैयार मटर, खीरा, टमाटर, धनिया पत्ती, पालक साग से लेकर विभिन्न प्रकार की साग सब्जियों व फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचा। तेज आंधी के कारण कोलसिमरी में शिव मंदिर के ऊपर एक पेड़ गिर गया। इससे मंदिर का गुंबद तथा छज्जा क्षतिग्रस्त हो गया। ओलावृष्टि से किसानों को भारी क्षति हुई है। करीब पाँच लाख रुपए का नुकसान पहुंचा है। प्रभावित किसानों ने मुआवजे की मांग की है। साइबर क्राइम मामले में सात दोषियों को अदालत ने सुनाई सजा। साइबर क्राइम केस में शनिवार को सात युवकों को दोषी करार दिया गया। दोषी करार दिए गए सभी युवकों को अलग अलग सजाएं दी गई एवं अलग अलग जुर्माना लगाया गया। यह फैसला एडीजे द्वितीय सह cyber act special court Sanjeev Bhatia की अदालत द्वारा अभियोजन पक्ष एवं बचाव पक्ष के अधिवक्ताओं की बहस सुनाने के बाद सुनाया गया। देवघर की अदालत ने शनिवार को साइबर क्राइम मामले में सात दोषियों को सजा सुनाई है। दो अभियुक्तों कृष्ण यादव एवं विराट कुमार उर्फ लालू मंडल को सश्रम आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है।
पलामू की बेटी खुशी को मिली अढ़ाई लाख की छात्रवृत्ति। झारखंड के पलामू जिले के मेदिनीनगर स्थित एमकेडीएवी पब्लिक स्कूल के बारहवीं की छात्रा खुशी को अढ़ाई लाख रुपए की छात्रवृत्ति मिली है। शनिवार को स्कूल प्रबंधन ने समारोह का आयोजन कर उसे सम्मानित किया। बता दें, खुशी को यह छात्रवृत्ति पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप इंटरनेस टेस्ट 2022 में सफल होने पर मिली। इस परीक्षा का आयोजन Ranchi में 25 सितंबर 2022 को किया गया था। खुशी कुमारी बारहवीं की छात्रा है। उसके पिता का नाम प्रेम कुमार व माता का नाम सरिता देवी है। छात्रवृत्ति प्राप्त करने के बाद खुशी ने कहा है कि विद्यार्थियों के सामने पढ़ाई में मेहनत करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है, क्योंकि आप जिस रास्ते से भी जाना चाहते हैं उससे सही तरीके से चलने के लिए पढ़ाई जरूरी है। साहेबगंज में छात्रों का बवाल, सड़क जाम। साहेबगंज कॉलेज परिसर में स्थित आदिवासी कल्याण छात्रावास के छात्रों ने शनिवार की सुबह बाजार बंद करा दिया। छात्र राज्य सरकार द्वारा बनाई गई साठ चालीस वाली नियोजन नीति के विरोध कर रहे हैं। छात्रों ने कई सड़क जाम कर दिया है। शहर में शनिवार सुबह करीब साढ़े सात बजे ही आंदोलनकारी सड़क पर उतर गए। छात्रों ने टमटम स्टैंड, ग्रीन होटल मोड़ स्टेशन के समीप मुख्य मार्ग जाम कर दिया। आंदोलनकारी तीर धनुष से लैस थे। सूचना के बाद आंदोलनकारियों से निपटने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। पाकुड़ में साठ चालीस के खिलाफ सड़क पर युवा। Hemant सरकार की साठ चालीस वाली नियोजन नीति के खिलाफ आदिवासी छात्र छात्राओं ने शनिवार को शहर में सांकेतिक बंदी कर दी है। इसी दौरान बड़ी संख्या में छात्र छात्राओं ने रविंद्र चौक से सिद्धू कान्हू मुर्मू पार्क तक रैली निकाली। रैली के दौरान सिद्धू कान्हू मुर्मू पार्क के पास सड़क जाम कर दिया गया। सड़क जाम की सूचना पर नगर थाना के पुलिस मौके पर पहुंची और सड़क जाम कर रहे छात्र छात्राओं को सांकेतिक गिरफ्तारी की गई, जिसके बाद सड़क जाम हटाया गया। नगर थाना प्रभारी मनोज कुमार ने बताया है कि नियोजन नीति को लेकर सड़क जाम कर रहे करीब 150 छात्र छात्राओं की सांकेतिक गिरफ्तारी की गई है, जिसके बाद जाम को हटा लिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.